एक मरीज जो है डॉक्टर के पास जाता है, कहता है डॉक्टर साहब मुझे भूलने की बीमारी है, कोई भी बात कुछ चंद सेकंड से अधिक याद ही नहीं रहती। कब से है? डॉक्टर कहता है क्या कब से है? मरीज कहता है क्या कब से है, भूल गया है। इतनी की स्मृति होती है एक साधारण व्यक्ति की। अनाश्रित कर्म फलम कार्यम कर्म करोति च यः स संन्यासी च योगी च ना निरअग्निर च अक्रिया। इस जो अध्याय है इसका नाम है आत्म संयम योग, कि अपने आप को मनुष्य कैसे संयम में रखे। जो संयमित है वो सुखी है। इतना ही नहीं, केवल वही सुखी है जो संयमित है। जिसके हृदय में, जिसके मन में संयम है, जिसको कि सेल्फ रेगुलेशन, आत्मसंयम या सेल्फ रिस्ट्रेंट या सेल्फ कंट्रोल, या अगर योग सूत्रों के अनुसार देखा जाए तो एकाग्रता को रखना भी संयमता की एक परिभाषा है। जिसका मन एकाग्र हो जाए वो संयम है, क्योंकि जब तक मन भटक रहा है तब तक संयम संभव नहीं है, और यदि संयम नहीं है तो संयोग नहीं हो सकता, यदि संयोग नहीं है तो योग नहीं हो सकता, और यदि योग नहीं है तो प्राप्ति नहीं, क्योंकि योग से ही हम ऊर्जा लेंगे। जुड़ना, युज से योग बना, जिसके साथ जुड़ गई वहीं से हम ऊर्जा को जो है प्राप्त कर रहे हैं। तो हालाँकि अर्जुन ने पूछा नहीं भगवान से ऐसा कुछ कि आत्मसंयम योग क्या है या संन्यास क्या है, वो तो 18वें अध्याय में जाकर अर्जुन भगवान से कहते हैं संन्यासस्व महाबाहो तत्मिच्छामि वेदितुम त्याग सच ऋषिकेश पृथकेशी निषूदन। मुझे त्याग और संन्यास के बारे में पृथक पृथक अलग अलग से बताइए। परंतु अभी भगवान ने कहा है अनाश्रित कर्म फलम कार्यम कर्म करोति या। वो व्यक्ति कौन है जो कर्म फल का आश्रय ना लेकर अपने कर्मों को कर सके।
अनाश्रित कर्म फलम कारम कर्म करोति स संन्यासी च Yogi च। वही व्यक्ति संन्यासी है और वही व्यक्ति Yogi है। नानिरग्निर चा अक्रिया। वो नहीं जो कहे मैं अब अग्निहोत्र नहीं करूँगा, क्योंकि जो संन्यासी होते हैं, कायदे से देखा जाए तो उनको अग्निहोत्र अर्थात यज्ञ का त्याग करना होता है। और उसकी बजाय वो धूना लगाते हैं या रमाते हैं, जिसको कहते हैं कि वृक्ष की लकड़ी रख दी और वो धीरे धीरे जो है चलती जा रही है। जो वर्ण आश्रम की व्यवस्था थी कि ये ब्राह्मण हैं, ये क्षत्रिय हैं इत्यादि, उसके अंतर्गत किसी को यज्ञ करने का अधिकार था, किसी को नहीं। जब तक मन में वो अभिमान भी शेष रहे, तब तक भी जो साधक है एक अच्छा संन्यासी नहीं बन सकता। तो उन्होंने कहा, वर्जित कर दो। अगर अच्छा संन्यासी है तो अपना जनेऊ भी उतार दे और अपनी शिखा भी कटवा दे और जटाएँ रख ले और यज्ञ करना बंद कर दे। एक बार उसको धार्मिकता से ऊपर उठना होगा तो ही वो धर्म की अनुभूति करेगा। परंतु भगवान ने कहा, वो व्यक्ति संन्यासी या Yogi नहीं हो जाता जो कहे, अब मैं यज्ञ नहीं करूँगा या अब मैं च अक्रिया, अर्थात अब मैं कोई कर्म ही नहीं करूँगा, क्रिया ही नहीं करूँगा, कि अब बस मैं बैठ के खाऊँगा और यही मेरा धर्म है। वो साधु नहीं हो जाता। वो तो एक भ्रांति है। यम संन्यासमिति प्राहुर योगम तम विधि पांडव। नाह सन्नस्त संकल्पो Yogi भवति कश्चन। यम संन्यासमिति प्राहुर योगम तम विधि पांडव। योग और संन्यास में कोई अंतर नहीं है कौन तय। सच्चा Yogi सच्चा संन्यासी है और सच्चा संन्यासी सच्चा Yogi है। वस्त्रों से तो परंपरा है, वस्त्रों से तो एक व्यवस्था है। संन्यास एक मन की स्थिति है। न्याह सन्नस्त संकल्पो Yogi भवति कश्चन। वो व्यक्ति संन्यासी नहीं है जो कहे अब मैं सब कर्मों का त्याग कर चुका हूँ, सब संकल्पों का त्याग कर चुका हूँ, अर्थात अब मैंने अपने जीवन में कुछ ऐसा निर्धारण या निर्धारित नहीं किया है कि मैं अब इसको करूँगा या इस कर्म को नहीं करूँगा। वैसा व्यक्ति संन्यासी नहीं है, Yogi नहीं है। हालाँकि कृष्ण तो फिर कृष्ण है। अभी ये बोल रहे हैं, अभी दो श्लोक के बाद सुनना क्या कहेंगे।
अभी कह रहे हैं कि वो व्यक्ति योगी नहीं है जो समस्त संकल्पों का त्याग कर दे। योग तो मन की एक अवस्था है। फिर भगवान कहते हैं आरूरुक्षम मुने योगम कर्म कारणमुच्यते योगारूढ़ से तस्यैव शमः कारणमुच्यते। कि जो योगारूढ़ नहीं है अभी, अर्थात जो सच्चा संन्यासी नहीं है, अर्थात जो आत्मसंयम में जीवन को नहीं व्यतीत कर रहा, अर्थात जो अभी भी अपने कर्म फल से नितांत बंधा हुआ है, ऐसे व्यक्ति के लिए श्रेयस्कर है वो कर्म करे। आरूरुक्ष और मुने योगम कर्म कारण मुच्यते। उसके लिए यही हितकर है कि वो कर्म में अपने आप को व्यस्त रखे, क्योंकि असंयमित मन, वो मन जो संयमित नहीं है, यदि वो अपने आप को व्यस्त नहीं रखता तो वो विषादग्रस्त हो जाता है, वो नेगेटिव हो जाता है, वो डिप्रेस्ड हो जाता है, वो क्रुद्ध हो जाता है और वो चंचल हो जाता है। यदि मन संयमित नहीं है तो भगवान ने कहा है कि कीप योरसेल्फ बिजी, अपने आप को व्यस्त रखो और आपका कोई उपाय है नहीं। ये श्री कृष्ण ने ही कहा है, you know, heads down bums up, keep working. काम पर ध्यान दो, व्यस्त रखो यदि योगारूढ़ नहीं हो, परंतु कौन्तेय यदि योग में स्थित हो गए हो तो संकल्पों का त्याग कर दो। फिर शमः कारणमुच्यते, फिर इंद्रियों का दमन किया जाता है, मन का शमन किया जाता है। इंद्रियाँ जब चंचल हों तो संकल्प लेकर किया जाता है कि मैं ये कार्य नहीं करूँगा। त्याग जो है इंद्रियों की अवस्था है, वैराग्य जो है मन की अवस्था है। त्याग मनुष्य कहता है मैं ये नहीं करूँगा, मन चाहे लाख कर रहा हो, पर वैराग्य उससे कहीं अधिक बढ़कर होता है जिसमें व्यक्ति कहता है मैं अपने मन की सुनूँगा ही नहीं। मन जो है मौन होना शुरू हो जाता है। तो जो व्यक्ति योगारूढ़ है, जो मनुष्य योगारूढ़ है, जो साधक योगारूढ़ है, अर्थात आरूढ़ मतलब टू माउंट अ व्हीकल, उस योग नामक उस वाहन पर वो बैठा हुआ है, अब उसके बस में है, सिद्धिगत हो गया है, हस्तगत हो गया है योग। ऐसे व्यक्ति के लिए इंद्रियों, मन का शमन करना ही उचित है, ना कि कर्म करना उचित। और इसके पीछे एक बड़ा सरल सा कारण है।
जब कोई सच्चा Yogi कर्म क्षेत्र में उतरता है, उसकी गति बहुत अधिक तीव्र होती है कार्य को संपन्न करने की। आम व्यक्ति उस गति के साथ चल नहीं पाता, फिर वो दुखी हो जाता है। या तो वो स्वयं को कम समझता है या कहता रहेगा ये तो बदल गया जी व्यक्ति, पहले तो ऐसा था तीन साल पहले, अब तो ऐसे हो गए। पर वो व्यक्ति जो है बुलेट ट्रेन की तरह जा रहा है और आप साइकिल पे जा रहे हो, चेन उतरी हुई है। वो विजुअल आप देख लीजिए, उतरेंगे, चेन चढ़ाएँगे, तब तक वो ओझल हो जाएगी जो गाड़ी जो चल रही है। और इसीलिए Yogi को ध्यान भी बहुत रखना होता है, क्योंकि जब बुलेट ट्रेन पटरी से उतरे तो कोई नहीं बचता। वो इतनी तीव्र गति से जा रही है। साइकिल पे जा रहे हैं, गिर भी गए कोई बात नहीं, चार लोग हंसेंगे, फिर अपना चेन चढ़ाई, हाथ काले किए और ऐसे ऐसे थोड़ा किया और चल दिए। या कुछ और इंटेलिजेंट लोग होते हैं, वो जो काठी होती है साइकिल, उसके नीचे हाथ पोंछ लेते हैं वो, कईयों ने उसके नीचे कपड़ा भी रखा होता है। तो सबकी अपनी अपनी कोई युक्ति होती है। तो भगवान ने कहा यदि आप योग में स्थित हो फिर तो सोच विचार कर संकल्प लो, क्योंकि समस्त ब्रह्मांड आपके साथ आपके संकल्प में सहाय होना आरंभ, आरंभ कर देता है, शुरू हो जाता है। इसलिए बहुत बड़ी शिप है, इतना बड़ा जहाज है, उसको आप मोड़ने जा रहे हो। यह संकल्प नहीं ले सकते कि आज तय किया और कल छोड़ दिया। भगवान कहते हैं यदा ही ना इंद्रियार्थेषु न कर्मस्व न उषज्जते। सर्व संकल्प संन्यासी योगारूढ़स्तुच्यते। बिल्कुल ही भगवान ने गुलाटी लगा ली अभी, एकदम ऐसे एंगल चेंज किया, क्योंकि अब भगवान कह रहे हैं कि जिस जो मनुष्य अर्थ में अपनी इंद्रियों को ना लगाए और ना ही केवल अपने लिए कर्म करे, और सर्व संकल्प संन्यासी जो सब प्रकार के संकल्पों को त्याग दे, वही योगारूढ़ है। अभी दो ही श्लोक पहले कह के चुके थे, नाह संन्यस्त संकल्पो Yogi भवति कश्चन। वो Yogi नहीं है जो समस्त संकल्पों को त्याग दे। अब कह रहे हैं सर्व संकल्प संन्यासी योगारूढ़ तत्उच्यते, कि वास्तव में वही योगारूढ़ है जो समस्त संकल्पों का त्याग कर चुका है। और इसके पीछे दो कारण हैं।
पहला, कहीं ना कहीं भगवान ने इस बात को बताया है कि कॉन्ट्राडिक्शंस जो होती हैं ज़िंदगी में, वो कोएग्जिस्ट करती हैं साथ साथ चलती हैं। संभव है कि मनुष्य दुखी और सुखी हो एक ही समय पर। होता है। संभव है कि प्रकाश और अंधकार विद्यमान हो एक ही समय पर। हर प्रज्वलित कमरे में कहीं ना कहीं एक कोना अंधकार से ज़रूर भरा होता है। तो पहला है कि संकल्प मत लो। वो व्यक्ति Yogi नहीं है जो संकल्प नहीं लेता। उसमें भगवान एक बाहरी प्रक्रिया की बात कर रहे हैं। वो लोग जो वो लोग जो सन्यास को ढंग से समझ नहीं पाए और उन्होंने कहा, मैं कर्म ही नहीं करूँगा। पर जो योगारूढ़ हो गए हैं, भगवान ने कहा है, उनको ऐसे कर्म जो हैं शोभा नहीं देते। सोच विचार कर उनका संकल्प होना चाहिए, सोच विचार कर कर्म होना चाहिए। योगारूढ़ होने के बाद, आत्मसंयमी होने के बाद यदि एक व्यक्ति अभी भी अपने लिए जी रहा है तो वो योगारूढ़ ना हुआ। वो अभी फिर तो उसमें और किसी साधारण व्यक्ति में फ़र्क ही नहीं। एक जो साधारण व्यक्ति है वो भी अपने दुख को ही रोता है, अपने दुख का ही इलाज ढूंढ रहा है, अपने सुख की खोज में ही निकलता है। और यदि Yogi भी ऐसा करना शुरू कर दे फिर तो समस्या है। और ये मनुष्य भूल जाता है। एक मरीज जो है डॉक्टर के पास जाता है, कहता है डॉक्टर साहब मुझे भूलने की बीमारी है, कोई भी बात कुछ चंद सेकंड से अधिक याद ही नहीं रहती। कब से है? डॉक्टर कहता है क्या कब से है? मरीज कहता है क्या कब से है? भूल गया है। इतनी की स्मृति होती है एक साधारण व्यक्ति की। आज न्यू ईयर रेजोल्यूशन बनाएगा फर्स्ट जनवरी को और 31 दिसंबर को जाके देखेगा क्या बनाया था। अगले ही दिन भूल जाएगा, दो दिन में ही पूरी हवा निकल जाएगी। वो जो संकल्प का बल जो नहीं होता, वही अंतर होता है एक Yogi में और एक भोगी में। एक Yogi जब ठान लेता है कि मुझे ये करना है तो फिर कोई उसको रोक नहीं सकता। एक भोगी जब ठानता है मुझे कुछ करना है, सबसे पहले वो स्वयं को ही रोकता है, क्या जरूरत पड़ी है? क्योंकि भगवान ने कहा उधरेद आत्मना आत्मानम न आत्मानम मसादे।
आत्मैव ही आत्मनो बंधुरात्मैव रिपुरात्मना। अनात्मनस्तु शत्रुत्व वर्तित आत्मा शत्रुवत। उससे पहले बंधुरात्मा आत्मनस से ये नात्मा आत्मन जीता। कुछ ना समझ आया, आत्मा तो सुनी गया होगा इतनी बार। कि नहीं? <laughs> उद्धृत आत्मन आत्मानम न आत्मानम बसादयित कि वो व्यक्ति, वो आत्मा जिसका मन उसके वश में है, वो आत्मवान है, वही आत्मसंयमी है। याद है ना भगवान ने पहले अर्जुन को कहा था, त्रैगुण्य विषय वेदा निस्त्रगुण्य भव अर्जुन। निर्द्वंदो नित्य सत्वस्थो निर्योग क्षेम आत्मवान। कौन तो आत्मवान हो। अब जाके भगवान बता रहे हैं आत्मवान है कौन? वो व्यक्ति जिसका मन उसके वश में है, वो अपना सबसे बड़ा मित्र है। बंधुरात्मात्मनस्तस्य ये नात्मा आत्मना जीता। जिसने अपना मन जीता हुआ है वो अपना सबसे बड़ा मित्र है, और जिसका मन उसके वश में नहीं है, जो अपने मन के वश में है, वो अपना सबसे घोर शत्रु है। तो मनुष्य का सबसे परम मित्र मनुष्य स्वयं होता है, और सबसे घोर शत्रु वो अपना स्वयं होता है। ना तो कोई दूसरा व्यक्ति हमारा मित्र है, ना ही कोई दूसरा व्यक्ति हमारा शत्रु है। हम ही अपने सबसे बड़े शत्रु हैं, हम ही अपने सबसे बड़े मित्र होते हैं। जब हम अपने मन को समझा सकें कि यह अशोभनीय है, अकीर्तिकर है, अनार्य है, ये कर्म मुझे, ये विचार मुझे शोभा नहीं देता, और मन आपकी सुन ले, तो आप अपने मित्र हो गए। जब मन बोले पर सभी ऐसा करते हैं, वो भी ऐसा करता है, तो मैं क्यों नहीं कर सकता? इस दफ्तर में सभी ऐसा छुट्टी लेते हैं या जो भी है, मैं क्यों नहीं ले सकता? अगर वैसा विचार हो मन में, तो याद रखना उस समय ना तो आत्मसंयमी है, ना Yogi है, और जो भी संकल्प है, जो आत्मबल है, वो क्षीण होता चला जाता है। इसलिए संकल्प की शक्ति को भगवान ने इतनी अधिक प्राथमिकता और महत्वता दी है कि संकल्प धारण करके मनुष्य को जीवन में कुछ कार्य करना चाहिए। और अर्जुन को भी वो यही बताने की कोशिश कर रहे थे कि माना तुम दुखी हो, मन नहीं कर रहा, भय लग रहा है, पर संकल्प लो और मैदान में उतरो।
फिर जो होगा वो देखा जाएगा। ये नहीं कह रहे कि जीत ही होगी, ये नहीं कह रहे कि हार ही होगी, जो भी होगा उस पर विचार करेंगे, पर कर्म तो करो। जब तक करेंगे नहीं तब तक पता कैसे चलेगा। और यही भगवान ने बोला है, शांति का मार्ग है मनुष्य का। क्या? जितात्मनः प्रशांतस्य परमात्मा समाहिता शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा मान अपमानयो। जिस व्यक्ति ने अपने मन को जीत लिया है वो परमात्मा में ही समा जाता है, वो परमात्मा जैसा ही हो जाता है। जितात्मना प्रशांतस्य, जो एक शांत हो चुका है मन में, जो जान चुका है कि कुछ चीजें ऐसी हैं जो मुझे करनी पड़ेंगी, चाहे मैं चाहूँ या ना चाहूँ, उसमें मुझे व्याकुल या विचलित या दुखी होने की आवश्यकता नहीं है, उनको खुश होकर भी किया जा सकता है। कहीं मैंने पढ़ा था कि you decide whether you want to lead a life of misery or happiness. The work required is exactly the same. Either way. The amount of effort or energy that you require to be miserable or to be happy is identical. दुखी रहना है कि सुखी, दोनों में ही ऊर्जा लगती है। दुखी रहना तो उतने कारण मिलेंगे दुख दुखी होने के, सुखी रहने तो उतने कारण मिलेंगे सुखी होने के। मुल्ला नसरुद्दीन जो है चोरी के इल्जाम में पकड़ा जाता है। कहते हैं इसने किसी का स्कूटर चुराया है। जज के सामने पेश किया जाता है तो सारा कार्रवाई की जाती है। जज बोलता है, मुल्ला मैं तुम्हें बरी करता हूं बाइज्जत। उसने कहा सचमुच? हाँ, क्योंकि तुम्हारे खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला है स्कूटर चोरी करने का, तुम पर झूठा इल्जाम लगाया गया है। उसने कहा अल्लाह आप पर रहम करे जज साहब, बस एक मेरा सवाल था, स्कूटर अब रख सकता हूं ना? वो स्कूटर मेरा हो गया ना अब, अब तो बरी हो ही गया। तो विचार जो है, हर विचार मनुष्य पर एक इल्जाम होता है, पर जो बुद्धिजीवी होता है वो विचार को रखना जानता है। जिसको विचार रखना नहीं आता उसका मन एक सोडा की बोतल की तरह होता है, सोडा वाली बोतल, वो हल्का सा हिलते ही जैसे ही खोलेगी ऐसे उफान आता है।
उस व्यक्ति को समझ ही नहीं आता कि मुझे कहाँ रुकना है। चाहे वो विलास का उफान हो, चाहे शोक का उफान हो, चाहे क्रोध का उफान हो। जब उसकी बोतल खुलती है तो नशा नहीं, उफान होता है। परंतु शीत उष्ण सुख दुखेशु तथा मान अपमान यो। कौनतय जो Yogi होता है, जो शांत है, जिसने अपनी आत्मा को जीत लिया है, जो परमात्मा स्वरूप हो गया है, वो पगला नहीं जाता छोटी छोटी बातों को लेकर कि आज ठंडी बहुत है इसलिए देश बेकार हो गया, आज गर्मी बहुत है इसलिए सरकार बेकार हो गई क्योंकि बिजली नहीं, आज किसी ने मेरा अपमान कर दिया वो व्यक्ति बेकार हो गया, उसको खत्म कर दिया जाए, आज किसी ने मेरा सम्मान कर दिया, मुझे बहुत मान दिया, इसके गले में हार डाल दूं। हार दोनों के गले में डालना है, हार कौन सा है उसका अंतर है। जो अज्ञानी होता है वो दूसरे की सब भावनाओं को सत्य मान लेता है, परंतु आपको एक बात समझनी होगी, किसी भी, किसी की भी कोई भी भावना स्थायी नहीं होती। हर व्यक्ति की जो भावना है वो समय के साथ बदलती रहती है। कई बार वो बस एक सिक्लिकल होती है, आज वो अच्छा लग रहा है, आज उनका मन अच्छा है, आपसे अच्छी बात हो गई, आप भी अच्छे हो गए। कल उनका मन नहीं अच्छा, आपसे अच्छी बात हुई, आप उतने अच्छे नहीं हो। परसों उनका मन खराब है, आपसे अच्छी बात नहीं हुई, आपसे बेकार व्यक्ति कोई नहीं। ये जो अज्ञानी होता है उसके मन की यही गति होती है। जो ज्ञानी है वो जानता है कि ये सब अस्थाई रंग हैं। किसी ने आज ही हमसे पूछा कि वैराग्य को कैसे लाया जाए जीवन में, और वैराग्य का मूल अस्थिरता या अस्थाई जो लक्षण है इस विश्व का वही है। कुछ भी पास नहीं रुकने वाला। तो फिर किस चीज को लेकर रोए इंसान, किस चीज को लेकर दुखी हो?